स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से movie ticket को वॉलेट में सेव कर सकते हो। जैसे कि बहुत सारे लोग को आपने देखा होगा कि अपना वॉलेट खोलते हैं और इस तरह से कुछ अपना movie ticket शो कर देते हैं। तो किस तरह से वॉलेट में आप सेव कर सकते हो और आप अपने टिकट को अपने दोस्त मित्र के साथ किस तरह से सेंड करोगे ताकि उनका जो टिकट होगा वो भी उनके apple wallet में ही सेव हो इसी तरह से। ओके, तो यहाँ पे अब करना क्या होगा कि सबसे पहले तो आपको movie ticket बुक करना है। अब movie ticket या फिर इवेंट टिकट जिस भी वेबसाइट से आप बुक करना चाहते हो उससे कर लो। तो जैसे कि मैंने पहले से ही यहाँ पे एक बुक कर रखा है, तो आप देख सकते हैं कि ये रहा पेटीएम। पेटीएम से मैंने एक टिकट बुक कर रखा है मूवी का। ओके, तो किसी भी वेबसाइट से जब आप बुक करते हो ना तो आपको उसके नीचे ऐड टू वॉलेट का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसे पेटीएम में, या फिर आप bookmyshow में करते हो तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो इसी तरह से जिस भी वेबसाइट से आप movie ticket बुक करते हो तो जैसे ही आपका बुकिंग कंफर्म हो जाता है तो उसके नीचे डाउनलोड का या फिर ऐड टू वॉलेट का ऑप्शन मिल जाता है आपको। तो ऐड टू वॉलेट पे जब आप टैप करोगे यहाँ पे तो कुछ इस टाइप से आएगा और इसके बाद यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर दोगे। तो जैसे ही यहाँ पर ऐड पे क्लिक करोगे और इसके बाद आपको क्या करना है कि जाना है अपने वॉलेट पे, और वॉलेट पे जाओगे तो फर्स्ट टाइम में आपका वॉलेट ऐसा कुछ खुलेगा, जैसे कि मैं दिखा दूँ ऐसा। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करोगे तो नीचे के साइड में यहाँ पे देखोगे तो जितनी भी टिकट्स होंगी ऐसे स्क्रॉल करके आप देख सकते हो। अब टिकट तो आपकी यहाँ पे आ चुकी है। अब सवाल ये होता है कि आप इस टिकट को फ्रेंड के साथ कैसे शेयर कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे अगर आपके फ्रेंड के पास आईफोन्स है तो आप, आप भी चाहोगे कि उनके भी apple wallet में ही शो करे। ये थोड़ा सा स्टाइलिश होता है। तो शेयर करने के लिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वो यहाँ पे टिकट को ऐसे डाउनलोड कर लेते हैं या फिर टिकट का स्क्रीनशॉट ले लेते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ पे शेयर पे क्लिक करते हैं और यहाँ से जा करके ऐसे शेयर कर देंगे। ओके, अगर इस तरह से शेयर करते हो तो अगर इस तरह से शेयर करते हो तो सामने वाले के पास ये एक फ़ोटो के फॉर्म में यानी कि जेपीजी के फॉर्म में या पीएनजी के फॉर्म में उसके पास जाता है। ओके, और ये इसी तरह से किसी और को शेयर कर सकता है, लेकिन वो अपने apple wallet में नहीं ऐड कर सकता। जैसे कि देख सकते हो बिल्कुल खाली है। तो आप apple wallet में कैसे शेयर करोगे? तो apple wallet में शेयर करने के लिए एक बार अगर अपने apple wallet में आपने सेव कर लिया है, जैसे कि इस तरह से अगर सेव कर लिया है, तो इसके बाद आपको बैक कर देना है और जाना है अपने वॉलेट पे, और वॉलेट पे जाके थ्री डॉट पे जाओगे। अब यहाँ पे हो सकता है कि ये इस टिकट को आप शेयर नहीं कर रहे हो किसी और टिकट को, तो ऐसे नीचे करोगे तो पीछे का जो टिकट होगा वो आ जाएगा। तो जिस भी इवेंट के या मूवी के टिकट को आप शेयर करना चाहते हो उस पर इस तरह से उसको फ्रंट में रख के थ्री डॉट पे जाओगे। अब थ्री डॉट पे जा करके आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे शेयर का ऑप्शन होता है। ओके, तो आप शेयर के ऑप्शन पे जाओगे और शेयर के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे ईमेल के थ्रू या जो भी आप यहाँ पे मैसेंजर का इस्तेमाल करना चाहते हो उस मैसेंजर के थ्रू। तो मैं तो यहाँ पे अभी व्हाट्सएप के थ्रू ही करूँगा, तो व्हाट्सएप पे टाइप कर दूंगा तो कुछ इस टाइप से दिखेगा आपको। इसके बाद सेंड कर दोगे। अब ये वाला फाइल जो जाएगा ना वो सामने वाले के पास रिसीव हो जाएगा। अब सामने वाले के पास जो फाइल रिसीव होगा कुछ ऐसा दिखेगा, तो वो इस पर टाइप करेगा। जैसे ही वो टाइप करेगा ये खुलेगा ही apple wallet से, और इसके बाद ऊपर में ऐड का एक ऑप्शन आता है, ऐड के ऑप्शन पे टैप करोगे तो अब आपको वॉलेट खोल करके देखना है। तो जब आप, आप अपना वॉलेट खोलोगे तो आपको यहाँ पे टिकट मिल जाएगा। और ये भी चाहे तो इस पे टैप करके और थ्री डॉट पे जा करके किसी और के साथ ये शेयर कर सकता है। और अगर आपको रिमूव करना है, रिमूव करना है तो इस रिमूव पास पे अगर टैप करते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे रिमूव करता हूँ, तो इस पास को आप अपने वॉलेट से रिमूव भी कर सकते हो। और वापस से सेव करना है तो सेम फॉर्मेट है, कुछ नहीं करना है आपको। और वापस से सेव करना है तो वापस से आप इस तरह से ऐड कर सकते हो। एक चीज़ और होता है, आपने देखा होगा, सजेस्ट ऑन लॉक स्क्रीन को अगर आप ऑन रखते हो तो मूवी का जो टाइम होता है और जो लोकेशन होता है वो आपके लॉक स्क्रीन पे सजेस्ट किया जाता है, यानी कि मूवी आपका स्टार्ट होने वाला है या फिर इवेंट स्टार्ट होने वाला है, तो मोबाइल आपको इन्फॉर्मेशन देता है, रिमाइंडर कराता है। ओके, तो इस तरह से आप कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।